हेलो फ्रेंड्स, अगर आप B.Pharma कर रहे हैं या किसी भी सेमेस्टर में, फर्स्ट में, थर्ड में, किसी भी सेमेस्टर में, तो आपको अगर बैक लगने का डर है, लगता है कि बैक लगेगी हमारी और कैसे पास किया जाए, तो मोस्टली फार्मास्यूटिकल एनालिसिस में लगती है फर्स्ट ईयर वालों की, या मतलब ऐसे सब्जेक्ट में लगती है जिसमें उनको उम्मीद भी नहीं रहती है। तो यहाँ पे तीन सेक्शन में पेपर दिया जाता है, section A, section B and section C. तो सबसे इम्पोर्टेंट जो होता है सेक्शन ए होता है। अगर आप सेक्शन ए अच्छे से करते हैं तो आपका पास होने का चांस सबसे ज़्यादा रहेगा। अगर आप सेक्शन ए के क्वेश्चन सारे सही कर लेते हैं तो आपको कोई फेल नहीं कर सकता, बिकॉज ये तुम आपके क्या ट्वेंटी मार्क्स क्या करता है, ये ट्वेंटी मार्क्स आपके कवर करता है। तो ये ट्वेंटी मार्क्स सबसे ज़्यादा इम्पोर्टेंट है और यहीं से टीचर का इम्प्रेशन सबसे अच्छा जाता है। अगर आपको इन तीनों सेक्शन में सबसे ज़्यादा अच्छे से जो सेक्शन आता है उस सेक्शन को स्टार्ट करें। अगर आपको दो नंबर के सारे क्वेश्चन अच्छे से आते हैं या जितने भी आते हैं उतने आप अच्छे से पॉइंट वाइज लिखें और अच्छे से डिफिनेशन लिखें। अगर कोई डायग्राम है तो आप उसमें डायग्राम भी बना सकते हैं। और फर्स्ट पार्ट जो है सेक्शन ए सबसे अच्छे से करें। देन आपको अगर इन पार्ट्स में कुछ आता भी है, सेक्शन बी या सेक्शन सी में नहीं आता है, थोड़ा थोड़ा लिख देते हैं एक एक दो दो पेज, तो आप पास हो सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर इम्प्रेशन आप सेक्शन ए से ही खराब कर देंगे टीचर का, तो वो चेक करेगा, देन आपको इन सब में नंबर नहीं मिलेगा इन सब में। तो आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि सेक्शन ए अच्छे से किया जाए, या जो भी सेक्शन आपको अच्छे से आता है वो सेक्शन पहले किया जाए। टीचर को अच्छे से लिख के रिप्रेजेंट करना चाहिए। कॉपी लगभग जो होती है लगभग ए फोर साइज की बड़ी सी कॉपी होती है, उसको भरना आसान नहीं होता एक पेज। तो आप कैसे भरेंगे, पहले उसमें अच्छे से हेडिंग डालें, जो भी सेक्शन आप कर रहे हैं सेक्शन लिखें ऊपर, सेक्शन, सेक्शन लिखें, सेक्शन ए जैसे कर रहे हैं तो सेक्शन ए, फिर क्वेश्चन नंबर डाल के as it is question number लिखेंगे, देन आंसर लिखेंगे, जितना आंसर है चार पांच लाइन का आंसर है। देन अगर कोई डायग्राम है तो छोटा सा डायग्राम बनाएं, छोटा सा डायग्राम बनाएं यहाँ पे, एंड देन क्वेश्चन सेकंड लिखें, देन क्वेश्चन थर्ड। एक में लगभग दो क्वेश्चन करें एक पेज में, अगर दो नंबर वाले कर रहे हैं, या अगर दो नंबर वाले क्वेश्चन लगभग आधे पेज में, आधा पेज में करें, आधा पेज में करें। एंड अगर आप दस नंबर वाले क्वेश्चन कर रहे हैं तो लगभग टू टू फोर पेज जरूर लिखें अगर आपको आता है। और ये लगभग two to three page seven marks से क्वेश्चन लिखें, यानी आपको अच्छे मार्क्स मिल सकते हैं। अगर आपको कुछ नहीं आता, दो नंबर के क्वेश्चन थोड़ा थोड़ा लिख के अच्छे से लिखें, जितना भी आता है पॉइंट वाइज लिखें, एंड आप अच्छे मार्क्स ला सकते हैं।